पाकिस्तान की बड़ी साजिश का परदाफाश अमरनाथ यात्रा पर लगी ब्रेक शद्धालों को घाटी छोड़ने का आदेश पाकिस्तान ने एक बार फिर अपनी हरकतों से साफ कर दिया है कि वो अपनी बेजा हरकतों से बाज नहीं आने वाला है इसका सबूत है अमरनाथ यात्रा के लिए जाने वाले ट्रेक पर बरामत हुए IED एंटी परसनल माइन और स्नाइपर गन जिसके जरिये पाकिस्तान समर्थित आतंकियों ने अपने नापाक इरादे को अंजाम देने की पूरी तैयारी कर ली थी लेकिन आतंकी अपने नापाक इरादों को अंजाम देने में कामियाब होते उससे पहले ही भारतिय जवानों ने नापाक इरादों का परदा फाश कर पाकिस्तान के शैतानी चेहरे को एक बार फिर जग जाहिर कर दिया तलाशी अभियान के दोरान सुरक्षाबलों को हतियारों का जो जखीरा बरामद हुआ है उनमें से सबसे पहला नाम है M24 अमेरिकी स्नाइपर गन जी हाँ स्नाइपर गन जिसके जरी आतंकी दूर से ही आत्रियों को निशाना बना सकते थे M24 स्नाइपर राइफल का इस्तेमाल अफगानिस्तान आतंकियों के खिलाफ अमेरिकी सेना ने किया था इस राइफल से बेहत दूरी, बेहत कम वक्त में एक साथ कई टार्गेट को निशाना बनाया जा सकता है सवाल उठता है कि स्नाइपर गन आतंकियों के पास कैसे पहुचे अमेरिकी स्नाइपर गन का इस्तेमाल पाकिस्तानी सेना भी करती है सर्च ऑपरेशन के दौरान भारी मात्रा में आईएडी और पाकिस्तान ओर्डिनेंस फाक्टरी में निर्मित एंटी परसनल माइन भी बरामद हुए बरामद आईएडी की मात्रा इतिनी ज्यादा थी जो भारी तबाही मचाने के लिए काफी है अमरनाथ यात्रा पर आतंकी खत्रे की खूफिया सूचना के बाद जमुकश्मीर सरकार ने अमरनाथ यात्रियों और परेटकों के लिए एडवाईजरी जारी की है जमुकश्मीर प्रशासन ने राज्य में ठहरे यात्रियों को वापस जाने को कहा है इतना ही नहीं, अमरनाथ यात्रियों और परेटकों से जितना जल्दी हो सके, उतना जल्दी लोटने के लिए जरूरी कदम उठाने को कहा गया है फिलहाल अमरनाथ यात्रा पूरी तरह रोक दी गई है इसा पहली बार है जब अमरनाथ यात्रियों को बीच रास्ते से वापस लोटने के निर्देश दिये गए हूँ इस घटना को जमुकश्मीर में 35-1 को लेकर मचे सियासी हलचल से भी जोड़ कर देखा जा रहा है भले ही हमारे जांबाज सैनिकों ने पाकिस्तान की नापाक साजिश को अंजाम तक पहुँचने से पहले रोकने में कामियाब हो गए हो लेकिन पाकिस्तान ने एक बार फिर साफ कर दिया है कि अपनी हरकतों से वो बाज आने वाला नहीं है प्यूरे रपोर्ट जी मीडिया